Well hello and welcome back guys to another video and आज के इस वीडियो में मैं आपको top five best three burner gas stoves बताने वाला हूँ, जिन्हें कि आप इन इंडिया नीचे दिए हुए लिंक से परचेज तो कर सकते हो बट उससे पहले वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, जहाँ gas stove जनरली आपको इस तरह के देखने को मिलते होंगे बट आज के टाइम में इन्हें कोई यूज़ नहीं करता, ज़्यादातर लोग इस तरह के gas stove यूज़ करना पसंद करते हैं। तो अगर आप भी उन लोगों में से हो तो मैं आपको बता दूँ gas stove आपको generally one burner two burner three and four अलग अलग साइज़ वेरियंट्स में मिलते हैं। अगर आप देखो सिंगल बंदे हो तो आपका काम वन burner से चल सकता है बट अगर आप दो या तीन या फिर चार लोग हो तो आपको आपकी वर्क एफिशिएंसी के हिसाब से टू burner थ्री burner या फोर burner में से किसी एक gas stove को चूज़ करना चाहिए। बट मेरे ख्याल से 3 burner gas stove सबसे बेस्ट रहते हैं, क्योंकि अगर आपके घर में ज़्यादा लोग हैं तो आपका काम इससे भी चल जाता है एंड अगर आप तीन या चार लोग भी हो ना, तब भी आपका काम 3 burner gas stove से चल जाता है। इसके अलावा इन स्टोव्स के जो बर्नर्स होते हैं ना, वो जनरली आपको ब्रास या फिर एल्यूमिनियम में देखने को मिलते हैं। तो ड्यूरेबिलिटी एंड लुक वाइज भी आपको चीप वाले गैस स्टोव्स के साथ नहीं जाना चाहिए, जहाँ आपको सेलेक्ट करने चाहिए ब्रास वाले बर्नर्स। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर, आपको जनरली अभी काफी सारे जो गैस स्टोव्स हैं manual ignition and automatic ignition दोनों के साथ मिलते हैं। ऑटोमेटिक मेनली जो लाइटर है वो उसके अंदर ही फिट होता है, आपको जस्ट ऑन करना पड़ता है। तो ये जो है ना, मेरे हिसाब से बिल्कुल भी सेफ ऑप्शन नहीं है पहली चीज तो। एंड दूसरी चीज, वो जो ऑटोमेटिक इग्निशन है ना, इन फ्यूचर एक दो साल बाद वैसे भी खराब हो जाएगा। तो आपको मेक श्योर आप महंगे से महंगा भी कोई gas stove लो तो आपको मैनुअल इग्निशन के साथ जाना चाहिए। बाकी तो गाइस आज की इस लिस्ट को शुरू करते हैं। अभी हमारे इस लिस्ट में नंबर फाइव पे आता है Lifelong का ये वाला 3 burner gas stove, जो कि आपको प्रीमियम ब्लैक फिनिश के ग्लास में देखने को मिल जाता है। ऊपर की तरफ जो ग्लास है वो काफी ज्यादा हार्ड है एंड साथ के साथ आईएसआई सर्टिफाइड भी है। अब अगर आपका बजट लो है ना, तो ये वाला gas stove आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको थ्री बर्नर्स तो मिल ही जाते हैं, साथ ही साथ जो बर्नर्स हैं वो ब्रास वाले मिलते हैं, तो ड्यूरेबिलिटी काफी हद तक बढ़ जाती है। देखने में लुक वाइज काफी ठीक लगता है, एकदम प्रीमियम वाली फील तो आपको नहीं आती क्योंकि ऑब्वियसली थोड़ा सस्ता आता है, बट एलपीजी कंपेटेबल है एंड उसके अलावा मैनुअल इग्निशन के साथ आता है। इसमें जो बर्नर्स हैं तीनों ही तरह के मिल जाएंगे आपको। लाइक सबसे छोटा वाला जिसपे आप चाय वाय बना सकते हो या पानी वगैरह उबाल सकते हो, एक बड़ा मिल जाता है एंड एक उन दोनों के बीच का भी मिल जाता है। बाकी Lifelong का ये वाला gas stove कॉस्ट करता है आपको two thousand three hundred rupees and one year warranty भी आपको इसके साथ मिल जाती है। अब इसको केवल वही लोग लेना जो बजट के हिसाब से अटके हुए हैं, जिनका बजट दो ढाई हजार रुपए ही है, वो लोग इसको ले सकते हैं, उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। हाई एफिशिएंसी, अच्छे ब्रांड एंड अच्छे लुक्स के साथ आपको मिल जाता है। Now guys list में अगला जो gas stove आता है एट नंबर फोर आपको मिलता है Pigeon का Solario three burner gas stove. Well Pigeon के बारे में ज्यादा कहने की मेरे को जरूरत नहीं है, काफी अच्छा ब्रांड है इन किचन एसेसरीज, काफी सारे प्रोडक्ट्स इसके आते हैं एंड बजट रेंज में काफी अच्छी अच्छी चीजें बनाता है। फिलहाल इस वाले gas stove की बात करूं तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ तो वही ब्लैक कलर का टफेस्ट ग्लास मिलता है, बट साइड के जो पैनल्स है ना, वहाँ पे आपको स्टील फिनिश मिल जाता है, जो कि इसके लुक को थोड़ा बहुत प्रीमियम साइड में एनहेंस कर देता है। ऑब्वियसली जो तीनों बर्नर्स हैं उनके बीच का जो गैप है वो भी इन्होंने काफी हद तक अच्छा मेंटेन किया है, बट Lifelong में आपको गैप थोड़ा कम मिलता है। मेक श्योर कि अगर आप कोई 3 burner gas stove या 4 burner gas stove ले रहे हो ना, तो उन बर्नर्स के बीच का गैप एक अच्छा खासा होना चाहिए, सो that आप अगल बगल में बर्तन रखो तो वो आपस में अड़े ना। बाकी इस वाले gas stove में आपको अराउंड सेवन एम एम का टफेस्ट ग्लास मिलता है, जो कि काफी मजबूत आता है। बर्नर्स वही ब्रास के आते हैं एंड ये भी एक मैनुअल इग्निशन के साथ आपको देखने को मिलता है। वेल प्राइस की बात करूं तो ये gas stove आपको टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज में मिल जाता है फिलहाल अमेजोन के ऊपर, जहां साथ में आपको पांच साल की वारंटी मिलती है पिजन की तरफ से। तो ऑब्वियसली अगर आप थोड़ा पैसा एक्स्ट्रा दोगे तो आपको चीज भी अच्छी मिलेगी एंड मेरे ख्याल से बजट रेंज में ये वाला gas stove भी काफी अच्छा है। बाकी तो मैंने लिंक्स सभी गैस स्टोव्स के डाल दिए नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जाके आप चेकआउट कर लेना। गाइस अगला जो gas stove है ये आपको milton की तरफ से मिल जाता है। milton का प्रीमियम सीरीज का 3 burner gas stove, जो कि आपको रेड, ब्लू एंड अलग अलग कलर्स में मिलता है। वेल, फिलहाल मैंने ब्लू वाला सेलेक्ट किया है। देखो लुक वाइज ये थोड़े फैंसी लुक में आता है तो इतना एलिगेंट नहीं लगता, बट फिर भी आपको कलरफुल पसंद है then आप इसको चेकआउट कर सकते हो। बाकी सारी चीजें इसमें सेम है, वही आपको ब्रास के बर्नर्स मिलते हैं, टफ एंड ग्लास मिलता है जो कि सिक्स टू सेवन एम एम के आसपास आता है, मैनुअल इग्निशन मिलता है, I S I certified है एंड milton भी काफी अच्छे एंड बड़े ब्रांड्स में से एक है, तो भरोसा करने लायक है। तीन जो बर्नर्स मिलते हैं वो आपको उसमें एक स्मॉल मिल जाता है एंड दो आपको बड़े वाले मिल जाते हैं। उसके अलावा लगभग सारी चीजें सेम ही आती हैं। लुक्स फिलहाल आप देख सकते हो स्क्रीन पे। प्राइस की बात करूं तो milton की तरफ से ये वाला gas stove आपको थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज में मिलता है अमेजोन के ऊपर एंड रजिस्ट्रेशन करके आप एडिशनल सिक्स मंथ की वारंटी भी इस पे क्लेम कर सकते हो, मतलब वारंटी डेढ़ साल हो जाएगी। तो उस हिसाब से आप देख सकते हो थर्टी वन हंड्रेड रुपीज में काफी अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आपको थोड़ा फैंसी लुक चाहिए, इसमें आपको रेड कलर भी मिल जाता है एंड अलग अलग कलर वेरिएंट्स भी अवेलेबल है। बाकी तो गाइस लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख लेना। अभी गाइस बात कर लेते हैं अगले gas stove की, जो कि काफी ज्यादा सेलिंग प्रोडक्ट्स में से एक है एंड लुक वाइज भी काफी ज्यादा प्रीमियम आता है। ये आपको एलिका का वेट्रो मिल जाता है, जो कि वही ग्लास वाला gas stove है, बट इसका जो लुक है ना गाइस काफी ज्यादा प्रीमियम है। ब्लैक कलर के मैट फिनिश में आता है एंड ऊपर की तरफ जो ग्लास है उसकी क्वालिटी भी काफी ज्यादा सॉलिड है। तीनों बर्नर्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो भी काफी अच्छी तरीकों से इन्होंने मेंटेन किया है, तो आपको एक लॉन्ग लास्टिंग परफॉर्मेंस इस वाले gas stove से मिल जाएगी। जो नीचे का पूरा सपोर्ट है ना वो स्टेनलेस स्टील का ही है। तीनों बर्नर्स आपको ब्रास बर्नर्स मिलते हैं, तो ड्यूरेबिलिटी के मामले में, लुक्स के मामले में एंड प्रीमियम फील के मामले में काफी अच्छा gas stove है, जहां प्राइस इसकी आपको अराउंड थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज मिलती है एंड इस बजट में बिकने वाले सबसे बेहतर गैस स्टोव्स में से एक है। टू ईयर की वारंटी आपको मिलती है टफ एंड ग्लास के साथ, लाइक ग्लास कहीं से क्रैक हो जाता है ऑटोमेटिकली, then आप वारंटी क्लेम कर सकते हो। उसके अलावा टू इयर्स की वारंटी आपको मिल जाती है पूरे प्रोडक्ट के ऊपर। बाकी ये भी एक मैनुअल ऑपरेटेड gas stove है, तो यहाँ पे जो इग्निशन है वो मैनुअली है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर लेना।
अभी गाइज अगला जो gas stove है ये आपको मिलता है Prestige की तरफ से। अब देखो नाम सुनते ही आपको पता है कि ये जो है ना काफी ज्यादा प्रीमियम ब्रांड की तरफ से, तो ऑब्वियसली प्राइस भी ज्यादा ही होगा। बट प्राइस को एक तरफ रख के पहले मैं फीचर्स की बात करूँ ना, तो यहाँ पे आपको पूरा वही ब्लैक कलर का फिनिश मिलता है, बट कलर में इन्होंने थोड़ा थोड़ा व्हाइट टेक्सचर लिया है gas stove के अंदर। जो बर्नर्स हैं वो एक कम्प्लीटली ट्रिपाइन ब्रास के बर्नर्स हैं एंड ये भी एक ISI mark gas stove है। अब यहाँ पे जो फीचर्स आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे ना, पहली चीज तो इसमें जो ग्लास लगा है वो स्कॉट की तरफ से आता है, जो आपको लाइफ टाइम वारंटी देता है। मतलब कि कभी भी ग्लास ऑटोमेटिकली क्रैक हो जाता है या कुछ भी होता है उसमें तो आप वारंटी क्लेम कर पाओगे। बाकी सारी चीजें तो लगभग सेम ही है, वही आपको गैस नॉब्स मिलते हैं, सारी कुछ चीजें वही है, मैनुअल इग्निशन के साथ आता है। टू ईयर की वारंटी आपको प्रोडक्ट के ऊपर मिल जाएगी एंड तीनों बर्नर्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो भी काफी अच्छा खासा है। बट जो पॉइंट है ना वो है प्राइस। प्राइस इसका आपको around six thousand five hundred rupees मिलता है, which is an over priced. अगर आपको ये अंडर सिक्स थाउजेंड, साढ़े पांच हजार रुपए तक भी मिलता है तो वर्थ इट है। सिर्फ एक ब्रांड को देख के इतने ज़्यादा पैसे देना मेरे ख्याल में अच्छी बात नहीं है। बाकी अगर आपको Prestige का ही चाहिए देन आप सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ जो चीज़ मैटर करती है ना वो है आप। अगर आपका बजट अलाउ करता है कि आपको एक बेस्ट ब्रांड की तरफ से चाहिए, आपको शिकायत बिल्कुल नहीं चाहिए भविष्य में, बिल्कुल आप सेफेस्ट ऑप्शन चुनना चाहते हो, देन ये वाला ले सकते हो। इसका 3 burner वाला आपको सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास मिलता है, 4 burner वाला आपको एट थाउजेंड के आसपास मिलता है। तो जो भी आपको पसंद हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी गैस स्टोव्स की बेस्ट बाइंग लिंक पड़ी है, वहां से जाके चेकआउट कर लेना। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अब देखो कंफ्यूजन की तो कोई बात है नहीं गाइस, यहाँ आपका बजट मैटर करता है। अगर आपका बजट कम है दो हज़ार, देन आप Lifelong वाला ले सकते हो। बजट बिल्कुल ऊपर तक है तो Prestige ले लेना। बीच में अगर बजट है तो देखो तीन बताया मैंने आपको, तीनों अलग अलग बजट के, मान लिया कि सौ दो सौ रुपए का ही फर्क है, बट फिर भी वहां पे लुक्स एंड फीचर्स का भी काफी हद तक फर्क आपको देखने को मिलता है। तो उस हिसाब से आप पांचों में से अपने बजट को देखते हुए कोई भी gas stove सेलेक्ट कर सकते हो। पांचों ही इंडिया के best gas stoves हैं। बाकी गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में किसी नए गैजेट के साथ में।